हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड येस, आज के दिन की भी बात करें तो इस चैनल के ऊपर जस्ट अभी पाँच छः बजे के आसपास एक इंपॉर्टेंट वीडियो यहाँ पे आ चुका है, ज़रूर देख लेना दोस्तों। एक काफ़ी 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 इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है। चाहे आप ट्रेडिंग करते हो, इन्वेस्टमेंट करते हो, तो ज़रूर आप लोगों के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो इस वीडियो का लिंक भी मैंने ऊपर आई बटन पे दे दिया है। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल तो अब इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो चलिए ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले एक ऐसे टॉपिक के बारे में, ठीक है, मतलब शेयर से रिलेटेड ही सवाल पूछे जाते हैं, बट सभी जो सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है, कमेंट सेक्शन में जो भी क्वेश्चंस आते हैं, सबका पैटर्न एक ही है, ठीक है, बिल्कुल सेम पैटर्न। एंड इसके ऊपर मैं इतने सारे वीडियोस बना चुका हूँ, बट अगर आप लर्निंग के ऊपर फोकस नहीं दोगे तो कोई बात नहीं, मार्केट आपको इस प्रकार से परेशान करते रहेगा, ठीक है। अगर आपको ये बेसिक रूल समझ में आ गए तो ही आप मार्केट में टिक पाओगे, क्योंकि मैं बार-बार चीज़ें बोलते रहता हूँ और यही चीज़ें वर्क होती रहेंगी, चाहे आप पाँच महीने के बाद वीडियो देखो या फिर पाँच साल के बाद वीडियो देखो, ठीक है, क्योंकि बाज़ार के कुछ नियम हैं, ये हमेशा होते रहेंगे, मतलब होते रहेंगे, ठीक है। आप और मैं उसको कंट्रोल नहीं कर सकते। और इनसे रिलेटेड जैसे मैंने कहा कि डिटेल वीडियोस बने थे, उन वीडियोस के लिंक भी मैं आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वापस जाके एक बार उनको पढ़ लेना, आपको समझ में आएगा। जो चीज़ें मैंने बताई है वही चीज़ें आपको होती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो प्रॉब्लम है, सोल्यूशन है, सारी चीज़ें प्रोवाइड की जाएंगी। सो एंड आपको बताइए, मैं हमेशा आप लोगों को लॉजिक प्रोवाइड करता हूँ, क्योंकि लॉजिक ही आप लोगों को एक्चुअल में जेन्युइनली मार्केट में टिकने का मौका देगा, ठीक है। वरना तो भाई आपको पता ही है, मार्केट में एक ही सिंपल नियम है, इंसान एग्जिट की बात कब करता है? जब वो स्टॉक गिरना स्टार्ट करता है तब, दैट्स इट, सिंपल. एंड सबसे ज़्यादा डर कब? अगर बाइंग सौ रुपये की है, सौ रुपये के नीचे चला गया तो फिर पूछो ही मत, ठीक है। सो अगर ऐसे इंसान ने अगर रैंडमली खरीदा होगा तो भाई वो तो टिकने से रहा नहीं, वो सौ का नब्बे हो जाएगा, नब्बे का अस्सी, अस्सी का सत्तर, वो तो बोलेगा भाई निकलो। आप समझ रहे हो, ये, यही तो चीज़ है, मैं कितनी बार बोल चुका हूँ, ये जिसने मैनेज कर लिया इस चीज़ को वही मार्केट में टिक गया, ठीक है। वरना तो बाकी कितनी भीड़ आती रहती है, जाती रहती है। निफ्टी थर्टी थाउजेंड का हो जाएगा तभी भी भीड़ आएगी, फिर वापस वही गलतियाँ चलती रहेंगी, फिर वही सवाल पूछे जाएंगे, ठीक है। एंड मैं वापस इसी प्रकार से वीडियोस बना के आप लोगों को बताते रहूँगा। सो अगर देखा गया तो कुछ स्टॉक अभी मैं आपके सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा, जैसे कि Fine Org या फिर Trident या फिर Wipro की बात कर ले, tata elxsi की बात कर ले, alkyl amines की बात कर ले, balaji amines की बात कर ले, jubilant food works की बात कर ले, हैप्पीएस्ट माइंड टेक की बात कर ले, ठीक है। तो ये जो जितने भी स्टॉक है, ऐसे और भी लंबी लिस्ट है। आप mtar टेक्नोलॉजी की बात कर लो, ठीक है, आप चाहो तो मतलब बहुत सारे कंपनी आपको देखने को मिलेगी, बट इनमें कॉमन पॉइंट कौन सा है, कॉमन फैक्टर कौन सा है, ठीक है। तो इन सब में एक ही कॉमन फैक्टर है दोस्तों, वो है चार्ट पैटर्न। यस, इन सब का अगर आप चार्ट पैटर्न देखोगे ना दोस्तों, आपको एकदम ही कॉमन पैटर्न हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। जैसे कि मैं चलो आपको डेमो ही दिखा देता हूँ, जैसे कि Fine Organic क्या नज़र आ रहा है चार्ट पैटर्न पे, यस ऐसा था, फिर ऊपर गया एंड ऊपर से मस्त से आप लोगों को गिरावट देखने को यहाँ पे मिल रही है। नेक्स्ट Trident, चार्ट पैटर्न देखो, ऐसा ऐसा ऐसा, ठीक है। मतलब ये जितने भी चार्ट पैटर्न है ना, इसी फॉर्म में आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट कौन है भाई, wipro, देख लो, सेम चार्ट पैटर्न, ऐसा ऐसा ऐसा, नीचे। नेक्स्ट, उसके बाद alkyl amines, पाँच साल का डेटा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं चार्ट पैटर्न ऐसा ऐसा ऐसा, सेम सेम सेम। Then कुछ एक दो ही एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक है। balaji amines भी अगर हम लोग देखेंगे, फ्लैट ऊपर गया फिर नीचे आया, ठीक है। तो ये सेम चार्ट पैटर्न आपको देखने को मिले, कोई भी अभी चलो ये एक आखिरी एग्जांपल ले लेते हैं, देखिए सेम पैटर्न आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो दोस्तों प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे, तो मैं ऑलरेडी आप लोगों को यहाँ पे बता चुका हूँ, ठीक है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम एक ही होती है, जैसे कि मैंने आप लोगों को बहुत बार बताया है कि स्टॉक में जब भी गिरावट होती है, ठीक है, तभी तो लोग पैनिक करना स्टार्ट करेंगे। ये स्टॉक अगर ऐसे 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 भागेंगे, कोई सवाल नहीं पूछता है, ठीक है। अगर कोई पेनी स्टॉक भी है जो पूरे घाटे में पड़ी हुई है, ठीक है, जो जिसका मैटर कोर्ट में चल रहा है, शायद से वो डिलिस्ट भी हो जाए, फिर भी अगर उसका स्टॉक अगर ऐसा भाग रहा है, कोई सवाल नहीं पूछेगा। बट जैसे वो स्टॉक गिरेंगे तो हर कोई डरना यहाँ पे स्टार्ट कर देता है। और जैसे मैंने आप लोगों को सिखाया भी है भाई, जब तक आप इन चीज़ों के ऊपर डील नहीं करोगे, आपको मार्केट सताता रहेगा, सताता रहेगा और सताता रहेगा। फिर आपको मेरे जवाब कितने भी बुरे क्यों ना लगे, बोरिंग क्यों ना लगे, कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है, आप मार्केट से निकल ही जाओगे। सो हमेशा चेक करो भाई कि अगर आपका स्टॉक गिर रहा है तो उसके पीछे का रीज़न क्या है भाई, इंटरनल रीज़न है कि एक्सटर्नल रीज़न है। इंटरनल एक्सटर्नल मतलब कंपनी के अंदर कुछ गड़बड़ है क्या भाई, कोई फ्रॉड हुआ है क्या, ठीक है, कोई दिक्कत हुई है क्या, ठीक है, ये चीज़ें चेक करनी होती है, ठीक है। शेयर मार्केट में भाई शेयर का नेचर है, वो तेज़ी दिखाएगा, वो मंदी भी दिखाएगा, ठीक है। तो ये पॉइंट सबसे पहले हम लोगों ने चेक करना चाहिए। बिलीव मी, जो भी लोग ये सवाल यहाँ पे पूछ रहे हैं उन्होंने चेक भी नहीं किया होगा कि भाई शेयर क्यों गिर रहा है करके, क्या सिर्फ उन्हीं का शेयर गिर रहा है या फिर पूरे सेक्टर के ही शेयर्स गिर रहे हैं। अभी केमिकल सेक्टर की अगर मैं बात करूँ, ठीक है, तो भाई केमिकल सेक्टर में ही गिरावट है, तो इसमें अगर आप Fine Organic की बात कर लो, आप एस आर एफ की बात कर लिया, आप विनाती ऑर्गेनिक की बात कर लो, आप आरती इंडस्ट्री की बात कर लो, बेच दो सब कुछ, बचा ही क्या फिर, पूरा सेक्टर ही डाउन है। आप आईटी सेक्टर की भी बात कर लो, ठीक है, टेक्नोलॉजी वाले, तो वहाँ पे भी सेम सिनेरियो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। आप फार्मा सेक्टर की भी बात कर लो तो आपको सेम सिनेरियो देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। अमाइंस वाले कंपनीज की अगर हम लोग बात करें तो वहाँ पे भी हम लोग को सेम सिचुएशन देखने को मिल रहा है। आप टेक्सटाइल कंपनीज की बात कर लो तो वहाँ पे भी सेम सिचुएशन देखने को मिल रहा है। मतलब ये एक्सटर्नली जब भी गिरावट यहाँ पे होती है, मतलब अपने कॉम्पिटिटर को भी चेक करना होता है, ठीक है। तो इस चीज़ के चलते मैंने बहुत बार कहा है कि पैनिक करने की, पैनिक मतलब क्या, ठीक है, गिरता है तो भाई बुरा तो लगेगा ही, ठीक है, इसमें कौन सी बड़ी बात है, बुरा तो लगना ही लगना है, ठीक है। बट मार्केट में जैसे मैंने बहुत बार आप लोगों को चीज़ें सिखाई है और बहुत बार बताई है कि भाई एग्जिट का पीछे का रीज़न तभी होना चाहिए जब आपने जिस चीज़ के चलते बिजनेस को देखकर एंट्री की होगी वो अगर ख़राब हो जाए तो उसी चीज़ के चलते एग्जिट भी होना चाहिए। मैंने कितनी बार ये फॉर्मूला आप लोगों को बोला है, बोल, ये भी बोला है कि भाई टैटू कर लो, अगर आपका स्टेप वन क्लियर नहीं होगा, स्टेप वन क्या है, ई, ई बोले तो एंट्री, अगर आपका ई क्लियर नहीं होगा तो आपका दूसरा ई भी क्लियर नहीं होगा, बोले तो एग्जिट, ठीक है। ये सुनने के लिए आपको लगता होगा ठीक है भाई, अरे बट यही चीज़ें एक्चुअल में वर्क करती है। आपने एंट्री क्यों ली है, मैं आपको चैलेंज देके कह सकता हूँ भाई, कितने सारे लोगों के पोर्टफोलियो में ऐसे स्टॉक रहेंगे, एक्स रहेगा, कोई वाई रहेगा, कोई जेड रहेगा, कोई फोर्टी परसेंट डाउन है, कोई थर्टी परसेंट डाउन है, कोई फिफ्टी परसेंट डाउन है, कोई फिफ्टी फाइव परसेंट डाउन है। अरे भाई आपके पोर्टफोलियो में मतलब बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं ना ऐसे पोर्टफोलियो से रिलेटेड, दो मिनट में बता सकते हो ऐसे इंसान को क्या बीमारी है, कौन सी बीमारी है। हाँ, जो स्टॉक भाग रहा है वो स्टॉक वो पकड़ने के लिए चलते हैं, मतलब हाँ वही स्टेज वन स्टॉक ऐसा रहेगा, ठीक है, कोई तेज़ी नहीं, एकदम से सडनली तेज़ हो गया, हो गया वो स्टॉक अभी उनको अच्छा लगने लग गया, वो खरीद लेंगे, ठीक है। और उसके बाद वो नीचे आ गया स्टेज थ्री पे, अभी वो ख़राब लग रहा है। बस यही एक बीमारी है, आप कितना भी मतलब आपको कड़वा लगे बट यही सच्चाई है। मतलब मैं लिटरली देख रहा था ए बी सी डी ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स लिखे हुए थे, कोई फोर्टी, कोई फिफ्टी, कोई सिक्सटी, कोई सेवेंटी, कोई चालीस, कोई पचास, पूरा का पूरा पोर्टफोलियो वैसे ही माइनस में यहाँ पे चल रहा है। मतलब क्या है कि हाँ, जब एकदम एक्सट्रीमली वो स्टॉक भाग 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 कर थक चुका है, एकदम ओवर वैल्यूड हो चुका है, ठीक है, तब जाके वो उसमें निवेश कर रहे हैं, ठीक है। ये, ये जो बीमारी है ना, इसी चीज़ के चलते कितने सारे रिटर्न स्टार परेशान रहते हैं और उसके ऊपर वो काम ही नहीं करते। मैंने बहुत बार कहा है, ये एक नेक्स्ट काउंटर अच्छा सवाल आता है, तो फिर सर हमें कैसे पता चलेगा स्टेज वन में कौन सी कंपनी? यही तो खेल है भाई, जिस दिन आप बिजनेस को समझना स्टार्ट करोगे, आप स्टेज वन की कंपनीज को पकड़ना स्टार्ट करोगे, ठीक है, तभी जाके हम लोगों ने देखो, अगर कुछ एग्जाम्पल अगर मैं आपको बता दूं, मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं देता हूं भाई, ठीक है। जैसे कि अगर मैं बात करूं तो ड्रोन सेगमेंट में हम लोगों ने देखा जेनटेक, ठीक है, वन एटी नाइन पे तभी स्टॉक चल रहा था, अभी देखिए कहाँ से कहाँ चला गया, ठीक है। ऐसी बात नहीं कि हर वक्त हम सही जाएंगे, उस हिसाब से तो भाई मैंने H D F C M C भी कहा था कि ये भी अच्छा कर सकता है करके, उतना तो अच्छा नहीं किया, ठीक है। वैसे अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक देखा था, क्यों green energy electric vehicle bus तीन सौ पे था, अभी वो स्टॉक कहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। कभी आप सही भी जाओगे, कभी आप गलत भी जाओगे, बट ये सारे जो हम लोगों ने जो चीज़ें की थी, कौन से हिसाब से की थी? यस, बिजनेस के हिसाब से की थी कि अरे हाँ, आज इनके बिजनेस को कोई भाव नहीं है, आज इनका बिजनेस ऐसा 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 चल रहा है, जिस वक्त इनको बिजनेस मिलेगा ये रॉकेट बनेंगे और फिर आ जाएंगे पूरी दुनिया खरीदने के लिए, और फिर वो ऊपर से तीस परसेंट नीचे तो एग्जिट करने की बात करेंगे। सो ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है भाई, जिन लोग भी यहाँ पे इन कंपनीज में यहाँ पे विचार कर रहे हैं ना, वो रैंडमली ही बाइंग का यहाँ पे कर रहे हैं। और अगेन कह रहा हूँ, चलो अगर आपने खरीदा भी होगा तो उसमें कोई गलत बात नहीं है, बट अगर आपका एंट्री का रीज़न ही यही है कि भाई वो भागते हुए मैंने खरीदा है करके, जो कि ninety nine point nine nine percent का रीज़न ही वही होता है, तो फिर वो फ्रस्ट्रेटेड ही रहेंगे और भी जो जितना नीचे जाएगा वही वो एग्जिट ही कर लेंगे, ठीक है। हाँ, बट अगर किसी ने बिजनेस को देखकर खरीदा होगा, ठीक है, तो वो टिक जाते हैं। और इसमें मतलब देखा कि तो बड़े-बड़े प्लेयर्स भी आ जाते हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा, देखिए आरजे सर आज तो हमारे बीच में नहीं रहे, राकेश झुनझुनवाला जी, उन्होंने एक कंपनी खरीदी थी, ठीक है, उसका स्टॉक उन्होंने जैसे ही खरीदा उसके बाद कोविड आया और वही स्टॉक सीधा क्रैश होकर 92 पे कुछ तो खरीदा था, फिर वही स्टॉक चालीस रुपये पे चला गया। सोचो 92 का 40, चार दिन के अंदर अंदर ही, ठीक है। तो फिर क्या करे, क्या एग्जिट किया? नहीं। उसके बाद कुछ टाइम के बाद उन्होंने यहाँ पे और शेयर्स यहाँ पे खरीद लिए, क्यों? क्योंकि उनको, उन्होंने तो बिजनेस ही देख के किया होगा। सो और खरीद लिए, एवरेज कर लिया। अभी आज वो स्टॉक कुछ तो डेढ़ सौ, दो सौ के बीच में कुछ तो फ्लोट हो रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में हम लोगों ने आनी चाहिए। हम क्या करते हैं, हम रैंडमली किसी भी स्टॉक में चले जाते हैं और इसी के ऊपर मैं कितने सारे वीडियोस बना चुका हूँ। कहाँ पे मिलेंगे आपको ये वीडियो? ये देखिए फ्री Stock Market Classes, इस चैनल पे जाओ, कितने सारे, ये देखो मैं थोड़ा नीचे नीचे आपको लाना चाहूँगा, यहाँ पे आपको मिल ही जाएंगे। ये देखिए, ये सबसे पहला ये वाला वीडियो भी देख लेना, पाँच महीने पहले बनाया था, कितना लगभग फिफ्टी फोर थाउजेंड लोगों ने वीडियो को देखा है। क्या लिखा था, क्या आप फिफ्टी परसेंट क्रैश के लिए तैयार हो? किस चीज़ के लिए? इसी चीज़ के लिए। अगर आप किसी कंपनी को जेन्युइनली बिजनेस ओरिएंटेड अगर स्टडी करके अगर आपने निवेश किया है, आज तक शेयर मार्केट में कोई स्टॉक ऐसा बचा नहीं है जो फिफ्टी परसेंट क्रैश नहीं हुआ है। मेजर जो कॉन्टेक्स्ट जो है वो पकड़ लो। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि भाई फ्रॉड वाले भी कंपनी में फिफ्टी परसेंट क्रैश हो गया कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तो फिर वो इंटरनल रीज़न हो गया भाई निकलना पड़ेगा, ठीक है। मैं नॉर्मल बात कर रहा हूँ, कोई भी रिलायंस पकड़ लो, सेकंड नंबर पे कौन आता है, टीसीएस पकड़ लो, तीसरे नंबर पे कौन आता होगा, चलो आईसीआईसीआई बैंक पकड़ लो, एचडीएफसी बैंक पकड़ लो, इन्फोसिस पकड़ लो, अरे सभी पकड़ लो। शेयर मार्केट के जितने भी निफ्टी फिफ्टी के टॉप फिफ्टी कंपनीज है ना, जाओ उनका चार्ट पैटर्न चेक करो लॉन्ग टर्म का, आपको कभी ना कभी वो फिफ्टी सिक्सटी परसेंट क्रैश देखने को मिल ही जाएंगे, ठीक है। खुद से नहीं गिरेंगे तो है मार्केट, कोविड विविड कुछ तो ऐसा रीज़न आ जाएगा, या फिर दो हज़ार आठ जैसा बैंक का क्राइसिस आएगा, स्टॉक उड़ जाएंगे, फिर क्या करेंगे, निकल जाएंगे। तो इसीलिए तो ये मैं चिल्ला चिल्ला के कह रहा हूँ भाई, गिरावट के पीछे का रीज़न आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। अगर आप इन चीज़ों के ऊपर काम नहीं करोगे तो ट्वेंटी ट्वेंटी में कितने लोगों ने अपना पोर्टफोलियो खाली कर दिया कोविड का, क्यों? कोविड के चलते क्रैश हो गया ना, निकल जाओ, सब कुछ सभी क्रैश हुआ था, चालीस पचास साठ सिक्सटी फाइव सेवेंटी परसेंट तक क्रैश हुआ था, ठीक है। के पी I T take जैसी कंपनी चालीस रुपये पे आ गई थी, चालीस रुपये फोर जीरो, चेक कर लो चाहो तो चार्ट पैटर्न पे आज भी है। आर वी एन एल दस रुपये पे आया था, one zero dot zero zero exactly याद है मुझे, ठीक है। तो ये इसके ऊपर काम करना पड़ेगा। आप नहीं करोगे काम तो कोई बात नहीं, आप किसी और स्टॉक में चले जाओगे, वो भी गिर जाएगा। आज जो टॉप पे चल रहा है आप वहाँ पे चाहोगे वो तीस परसेंट गिरेगा, आप वहाँ पे चले वापस एग्जिट की बात करोगे। और इसी से रिलेटेड कितने वीडियोज़ मैं बना चुका हूँ, अगर और मैं थोड़ा सा पीछे चले जाऊँ आपको अलग अलग टाइप के वीडियोज़ यहाँ पे मिल जाएंगे। यहाँ पे ये देखो, ये वाला भी एक वीडियो मैंने बनाया था कि शेयर बाज़ार में अगर आप लोगों को मतलब पैसा लगाने से पहले ही ये एक बात जान लो करके, एक रुपया भी मत लगाना, ये भी मैंने पॉइंट सामने रखा था। कौन सा? कि बाजार के पांच चक्र जान लो। चक्र मतलब क्या, आप किसी भी स्टॉक में जाओगे भाई तो ये फेज़ आपको फेस करने ही पड़ेंगे अगर आप लंबे अवधि के जेन्युइन इन्वेस्टर हो तो, बिजनेस देखकर जाते हो तो। मतलब स्टॉक फ्लैट भी चलेगा, स्टॉक में थोड़ी तेज़ी आएगी, स्टॉक में एक्सट्रीम तेज़ी भी आएगी, स्टॉक में गिरावट आएगी और एक्सट्रीम गिरावट भी आएगी। ये सारे फेज़ हम लोगों को देखने को मिलेंगे और हमें सिर्फ दो ही फेज़ के साथ ज़्यादा डील करनी पड़ती है, वो होती है गिरावट और एक्सट्रीम गिरावट। अगर वो गिरावट और एक्सट्रीम गिरावट इंटरनल या फिर मतलब कोई फ्रॉड, धोखेबाजी ऐसी कोई चीज़ अगर नहीं हुई है तो उस चीज़ के चलते आप डील करके आगे बढ़ सकते हो, ठीक है। वो डिपेंड करता है कंपनी, बिजनेस वाइज सारी चीज़ें देखनी पड़ती है, ठीक है। तो ये पॉइंट मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ, ठीक है। तो ये सारे स्टॉक्स जो आप यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिले, अभी वापस चीज़ें बदलती रहेगी। सेम इसी टाइप का वीडियो मैं इसके ऊपर भी बना चुका था।
पर तभी के स्टॉक के आ, मतलब जो नाम थे वो डिफरेंट थे, जैसे कि बीएससी के ऊपर बनाया था, पता है बीएससी फिफ्टी परसेंट क्रैश होता है, जाओ चेक करो, अब भी वो टॉप पे है, आप समझ रहे हो। Then C D S L के ऊपर भी वीडियो बनाया था, सेम चालीस पैंतालीस परसेंट क्रैश हो गया, ये वो वैसा स्टॉक आप कहते हो बहुत अच्छा है, मोनोपोली ग्रोथ है, आज टॉप पे, अब कोई नहीं निकल गया, अभी वापस टॉप पे खरीदने की बात यहाँ पे कर रहे हैं, आप समझ रहे हो। तो ये चीज़ें यहाँ पे चलती रहती है दोस्तों। तो जब तक ओवरऑल प्रॉब्लम आपको यहाँ पे मैंने बताया और सोल्यूशन भी आप लोगों को बता दिया है। सो सोल्यूशन क्या है कि भाई अगर आप किसी भी कंपनी में जाते हो, पहला तो भाई आपका रीज़न क्लियर होना चाहिए। अगर आपने रैंडमली ख़रीदा है तो आ, मतलब भगवान ही बचाए, एकदम फ्रंट, मतलब एकदम बिंदास ही कहना चाहूँगा, क्योंकि वो रैंडम बाइंग वर्क नहीं करती है लॉन्ग टर्म के हिसाब से, ठीक है। हाँ, अगर आपकी एंट्री लॉजिकल अगर रहेगी, ठीक है, बिजनेस ओरिएंटेड रहेगी, फिर आपने सेकंड काम करना है कि गिरावट के पीछे का रीज़न आइडेंटिफाई करना है। चेक करो भाई उसका कॉम्पिटिटर भी क्या इसी चीज़ के चलते गिर रहा है क्या, तो ठीक है भाई, होता है मार्केट में भाई साइकिल की तरह चीज़ें चलती रहती है, वरना हर एक स्टॉक को वो पोर्टफोलियो में से निकलना पड़ेगा। 2018 में ऑटो गिरा था, ठीक है, 2020 में तो पूरा मार्केट ही गिरा था। आज देख सकते हो मार्केट भी किधर है और ऑटो सेक्टर भी किधर है। अभी IT गिरा था, IT में भी रिकवरी आई, वापस गिर जाएगा, कोई बात नहीं, चलता रहता है। तो ये पॉइंट आप इनको नोट करके यहाँ पे आप लोगों ने यहाँ पे चलना चाहिए, इसके ऊपर यहाँ पे काम करना चाहिए, तभी आप टिक पाओगे। वरना क्या है, चलो ये यहाँ पे ऐसा स्टॉक था, ऐसा ये भागा, चलो खरीद लिया, नीचे आया, चलो एग्जिट कर लेते हैं। अभी आप नेक्स्ट कौन सा स्टॉक पकड़ोगे पता है, जो ऐसे यहाँ पे टॉप है, चलो इसको खरीद लेते हैं, फिर वही सेम कहानी, और वो रिपीटेड रिपीटेड सिचुएशन चलती रहेगी, ठीक है। तो अगर इसको बदलना है तो आपको अपना जो स्ट्रैटेजी है, अप्रोच है, उसको बदलना यहाँ पे पड़ेगा, ठीक है। सही गलत होते रहते हैं भाई, ऐसी कोई बात नहीं है कि हम लोग हमेशा सही जाते हैं। मैंने बताया ना एग्जाम्पल है, ए एम सी वाले स्टॉक मुझे लगते थे दस दस गुना होंगे करके, किधर हो गए दस गुना छोड़ो, दो डबल भी हो, होते हुए मतलब हम कह सकते हैं टाइम पास, इतना टाइम ख़राब कर दिया उन्होंने। तो ये चीज़ें चलती रहेंगी, बट हाँ एवरेज रिटर्न्स आपके अच्छे आ जाते हैं, आपके ज़्यादा जीतने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये बोरिंग चीज़ें यहाँ पे करनी पड़ेगी, वरना सिचुएशन में तो कोई बदलाव तो होने वाला है नहीं। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो तो थियोरेटिकल टाइप ही था, बट फिर भी अगर आपको पसंद आया होगा, कुछ सीखने को मिला होगा, चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। इन शेयर्स में कोई गड़बड़ी ऐसी चीज़ें यहाँ पे नहीं होती है, ये मार्केट का नेचर ही है, मार्केट ऐसा ही आप लोगों को टेस्ट करते रहेगा। सो इस प्रकार की चीज़ें आपको झेलनी आनी चाहिए, इंटरनल एक्सटर्नल रिजर्व को चेक यहाँ पे करना आना चाहिए एंड अकॉर्डिंगली डिसीजन भी आप लोगों को लेकर यहाँ पे आना चाहिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।